नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN News के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर। आज से इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल की प्रक्रिया हुई आसान। रिटर्न दाखिल करने के लिए नई वेबसाइट की लॉन्च। जी सेवन देशों के बीच ऐतिहासिक करार, गूगल Facebook पर 15% टैक्स।
देश भर के करोड़ों आयकर दाताओं के लिए अच्छी खबर है। आयकर विभाग ने 7 जून यानी सोमवार से रिटर्न दाखिल करने के लिए नई वेबसाइट www.incometax.gov.in लॉन्च की है। इसके जरिए न सिर्फ आयकर रिटर्न दाखिल करना बहुत आसान बल्कि रिफंड की प्रक्रिया भी तेज होगी।
केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी के अनुसार नई वेबसाइट से करदाताओं को रिटर्न भरने में आसानी होगी। बयान के मुताबिक सीबीडीटी एक नई टैक्स पेमेंट सिस्टम भी 18 जून को शुरू करने जा रहा है। पोर्टल लॉन्च किए जाने के बाद में मोबाइल ऐप भी जारी किया जाएगा। इसके बाद करदाता अपने मोबाइल से भी रिटर्न भर सकते हैं। नई वेबसाइट की लॉन्च के कारण ही 1 जून से 6 जून तक पुरानी वेबसाइट पर काम नहीं हो पा रहा था। पुरानी वेबसाइट पर वेतन, बचत आदि की जानकारी तो पहले ही मिलती थी। हालांकि नए पर बचत के अलावा किसी भी तरह के डिविडेंड, लाभांश, टीडीएस और अन्य तरह की जानकारी भी पहले से ही फॉर्म में भरी हुई मिलेगी। इससे वेतन भोगियों और पेंशनर्स को आयकर रिटर्न भरने में और ज्यादा आसानी होगी। कारोबारियों को भी पहले के मुकाबले रिटर्न में कई तरह की नई जानकारियां पहले से भरी मिलेंगी। करदाताओं की मदद के मुफ्त में सॉफ्टवेयर मिलेगा, जिसके जरिए कोई भी व्यक्ति रिटर्न दाखिल करना सीख सकेगा। साथ ही अगर आपके मन में कोई दुविधा या सवाल रहे तो इसका जवाब भी यहाँ मिलेगा। लॉगिन करने के बाद ही डैशबोर्ड पर सभी जरूरी जानकारी एक ही जगह मिल जाएगी, ताकि यूजर उसे रिव्यू कर सके और जरूरत के हिसाब से एक्शन ले सके। यानी इससे आईटीआर फाइल करना, उसे रिव्यू करना और कोई एक्शन लेना आसान हो जाएगा। जो सुविधा डेस्कटॉप, लैपटॉप वर्जन पर उपलब्ध रहता है, वह अब मोबाइल पर भी उपलब्ध रहेगा। मोबाइल ऐप के जरिए कहीं से भी रिटर्न दाखिल किया जा सकेगा। नए पोर्टल पर इनकम टैक्स रिटर्न प्रोसेस करने की सुविधा रहेगी, इससे रिफंड जल्दी आएगा। नए पोर्टल पर नई पेमेंट सुविधा भी रहेगी, इससे UPI, credit card, net banking से भी भुगतान किया जा सकेगा। Bureau report, BCN news.
Corona काल में लहसुन की बढ़ी हुई डिमांड के चलते किसानों और कारोबारियों की चांदी हो रही है। दो वर्ष पहले किसानों को रुलाने वाला यही लहसुन इस बार थोक में 150 से 160 रुपए किलो तक बिक रहा है।
आयुर्वेद में लहसुन का सेवन बेहद लाभकारी बताया गया है। कोरोना के कारण लोग खाने के साथ कच्चे लहसुन का उपयोग भी काफी अधिक कर रहे हैं। अन्य चीजों की तरह ही यह लोगों के लिए इम्यूनिटी बूस्टर बना हुआ है। इम्यूनिटी बूस्टर होने के कारण कोरोना काल में लहसुन की डिमांड बढ़ गई है। इसे बढ़ी हुई खपत के चलते लहसुन के दाम भी आसमान छू रहे हैं। चिल्लर में यह बढ़कर दो सौ रुपये प्रति किलो पर पहुंच गया है। दो वर्ष पहले स्थितियां इसके बिल्कुल उलट थी। ज्यादा पैदावार होने के चलते लहसुन किसानों को ग्राहक नहीं मिल रहे थे और किसानों को इसे फेंकने तक को मजबूर होना पड़ता था। व्यापारियों के अनुसार दो वर्ष पहले लहसुन 50 से 60 रुपए किलो बिक रहा था, लेकिन इस बार थोक में ही 150 से 160 रुपए होने के कारण चिल्लर में यह 200 रुपए प्रति किलो में बेचा जा रहा है। औषधियों में उपयोग के लिए कंपनियों द्वारा लहसुन बड़े स्तर पर खरीदा जा रहा है, जिसके कारण इस बार लहसुन महंगा है। Bureau report, BCN news.
कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने पीएफ अकाउंट के नियमों में 1 जून से कुछ बदलाव किए हैं। ईपीएफओ ने सभी ईपीएफ अकाउंट को आधार से लिंक करना अनिवार्य कर दिया है। अगर कोई भी सब्सक्राइबर ऐसा नहीं करता है तो उसके नियोक्ता यानी एम्प्लॉयर का पीएफ योगदान रोक दिया जाएगा, यानी पीएफ अकाउंट में सिर्फ कर्मचारी का ही योगदान आएगा।
जो पीएफ अकाउंट आधार से लिंक नहीं होगी, उनमें नियोक्ता ईसीआर इलेक्ट्रॉनिक चालान कम रिटर्न दाखिल नहीं कर सकेंगे, इसलिए इनका पीएफ योगदान नहीं हो सकेगा। ईपीएफओ ने अपने सभी सब्सक्राइबर को आधार लिंकिंग के लिए सूचित कर दिया है। ईपीएफओ ने सभी नियोक्ताओं को भी निर्देश दिया है कि वो अपने सभी आधार वेरीफाइड ईपीएफ अकाउंट होल्डर का यूएएन ले। नए नियम के तहत अब एम्प्लॉयर को आपके अकाउंट को आधार से वेरीफाइड कराने की जिम्मेदारी दी गई है। इसलिए अब ईपीएफ अकाउंट होल्डर्स को अपनी कंपनी से ईपीएफओ गाइडलाइंस के बारे में जानकारी लेनी चाहिए और अगर कंपनी ने उनके ईपीएफ अकाउंट और यूएएन का आधार वेरिफिकेशन नहीं किया है तो उसे तुरंत पूरा कर ले। Bureau report, BCN news.
दुनिया के सबसे अमीर सात देशों ने बड़ी बहुराष्ट्रीय तकनीकी कंपनियों पर ज्यादा टैक्स लगाने का फैसला किया है। जी सेवन समूह ने गूगल, फेसबुक, एप्पल और अमेजॉन जैसी बड़ी अमेरिकी कंपनियों पर पंद्रह फीसदी तक टैक्स लगाने के लिए ऐतिहासिक वैश्विक करार पर हस्ताक्षर किए हैं।
जी सेवन समूह में सात देश Britain, America, Canada, France, Germany, Italy और जापान शामिल है। जी सेवन समूह के देशों के वित्त मंत्रियों ने लंदन में बैठकों के दूसरे और अंतिम दिन करार पर हस्ताक्षर किए। इससे यह सुनिश्चित होगा कि सही कंपनियां सही स्थान पर सही कर का भुगतान करें। पंद्रह फीसदी की वैश्विक दर तक पहुंचने की प्रक्रिया को गति देगा। इससे कर घटाने की उल्टी स्पर्धा रुकेगी। अब तक गूगल और अन्य कंपनियां जिस तरह से मुनाफा काटती थी, इस नए फैसले से उनकी मनमानी पर रोक लगाने की पूरी संभावना है। आज जिस तेजी से पूरा संसार इन कंपनियों की सेवा पर काफी कुछ निर्भर हो गया है, उसका बेजा लाभ उठाने का प्रयास ये कर रही थी। अब उन पर लगाम लगने का मार्ग प्रशस्त हो गया है।
अमेरिका और दुनिया के अन्य देशों में मध्यम वर्ग और कामकाजी लोगों के साथ न्याय सुनिश्चित हो सकेगा। वित्त मंत्रियों की यह बैठक जी सेवन के नेताओं की सालाना शिखर बैठक से पहले हुई। इस करार पर जी सेवन की शिखर बैठक में मुहर लगेगी। Bureau report, BCN news.
Cellular operators association of India ने कहा कि 5G प्रौद्योगिकी के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव को लेकर जो चिंता जताई जा रही है वह पूरी तरह गलत है। अभी तक जो भी प्रमाण उपलब्ध है उनसे पता चलता है कि अगली पीढ़ी की प्रौद्योगिकी पूरी तरह सुरक्षित है।
सीओएआई ने इस बात पर जोर दिया है कि 5G प्रौद्योगिकी पासा पलटने वाली होगी और इससे अर्थव्यवस्था और समाज को जबरदस्त फायदा होगा। सीओएआई रिलायंस जियो, भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया जैसी बड़ी कंपनियों का प्रतिनिधित्व करती है। एसोसिएशन ने कहा कि भारत में दूरसंचार क्षेत्र में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरण सीमा को लेकर पहले ही कड़े नियम हैं। वैश्विक रूप से मान्य मानकों की तुलना में भारत में नियम अधिक सख्त है। सीओएआई के मुताबिक वैश्विक स्तर पर स्वीकार्य मानक की तुलना में भारत में सिर्फ 10 प्रतिशत विकिरण की अनुमति है। विकिरण और उसके प्रभाव को लेकर जो भी चिंता जताई जा रही है वह सही नहीं है। ये भ्रम फैलाने वाली आशंका है। जब भी कोई नई प्रौद्योगिकी आती है तो ऐसा ही होता है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
आज से इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल की प्रक्रिया हुई आसान। रिटर्न दाखिल करने के लिए नई वेबसाइट की लॉन्च। जी सेवन देशों के बीच ऐतिहासिक करार, गूगल फेसबुक पर 15 प्रतिशत टैक्स।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।